हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में हम कुछ exponential function का का LapLace transform फाइंड करने वाले। पहला ई की power minus A t U t और दूसरा माइनस ई की power minus A t U minus t. तो हमारे पास दो ये सिग्नल दे रखे हैं, इनके ट्रांसफॉर्म फाइंड करने में। पहले वाले का हम फाइंड करना शुरू करते हैं। एक्स टी इक्वल्स टू दे रखा है ई की power minus A t U of t. तो इसका LapLace transform निकालो, कैसे निकालेंगे? मैं उसको एक्स ऑफ एस से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है? Minus infinity to plus infinity x of t e की power minus s t d t, ठीक है। तो ये होता है हमारे लाप्लास का फॉर्मूला। तो इसमें हम क्या करेंगे, अपना सिग्नल उठाकर पुट कर देंगे। Minus infinity to plus infinity e की power minus A t U t E की power minus s t d t. ये जो सिग्नल होता है यू ऑफ टी कहाँ से कहाँ तक लाई करता है? यू ऑफ टी की वैल्यू वन होती है for t greater than equal to zero और जीरो होती है for t less than zero. X of s यानी कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा? जीरो से इन्फिनिटी के बीच में, जीरो से इन्फिनिटी के बीच में हमारी लिमिट एग्जिट करेगी। उस उस दौरान उसकी वैल्यू कितनी होती है? वन। ई की power minus A t E की power minus s t d t. इसको मैं कैसे लिख लूँगा? जीरो टू इन्फिनिटी ई की power minus s plus a into t d t, ठीक है। तो एक्स ऑफ एस कितना आ गया मेरा, इसका इंटीग्रेट कर दो, ई की power minus s plus a t minus s plus a, इसमें लिमिट लगा दो जीरो टू इन्फिनिटी। अब देखो मैं जब लिमिट लगाता हूँ ई की power minus s plus a, t की जगह इन्फिनिटी लगाया, माइनस, जब जीरो लगाऊंगा तो ई की पावर जीरो हो जाएगा, नीचे कितना बचा माइनस एस प्लस ए। अब यहाँ पे देखो अगर एस प्लस ए की वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे देखो एस प्लस ए की वैल्यू अगर ये पॉजिटिव रही, ये इतना वाला पार्ट पॉजिटिव रहा तो ये ये क्या रहेगा, ई की पावर माइनस इन्फिनिटी रहेगा, ई की पावर माइनस इन्फिनिटी मतलब जीरो। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, एस प्लस ए क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, एस प्लस ए, ठीक है। तो तो यहाँ पे क्या, जब अगर ये सिग्नल को एग्जिट करना तो क्या होना चाहिए हमारा एस प्लस ए क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, जब तो ये सिग्नल एग्जिट करेगा, यानी इसी से तो हमारा आर ओ सी आएगा। तो आर ओ सी क्या आ गया, एस क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन माइनस ए, यानी आर ओ सी क्या आएगा, आ गया हमारा रियल ऑफ एस क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन माइनस ए। तो यहाँ पे एक्स एस कितना बचा, ये हो जाएगा जीरो, अगर एग्जिट करेगा तो ये ई की पावर जीरो हो गया one minus s plus a. तो एक्स ऑफ एस कितना आ गया हमारा, ये माइनस वन माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, एस प्लस ए, ठीक है। तो आर ओ सी क्या होना चाहिए, माइनस ए से ए।
तो हमारे पास किसका LapLace transform आ चुका है, ई की power minus A T U T का जो LapLace transform होगा, Laplace transform one upon S plus A होगा, एंड आर ओ सी क्या होगा इसका, रियल ऑफ एस या सिग्मा, इसे ऐसे भी लिखा रहता है, ठीक है, इससे कोई वो करने की जरूरत नहीं है। रियल ऑफ एस मतलब सिग्मा की बात कर रहा है, वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन माइनस ए। तो ई की पावर माइनस ए टी का लाप्लास निकाल दिया, सेकंड वाला का निकालो ऐसे ही, एक्स टी का टू दे रखा माइनस ई की power minus A T U of minus T, ठीक है। यू ऑफ माइनस टी कहाँ से कहाँ तक एग्जिट करता है, यू ऑफ माइनस टी जो एग्जिट करता है मेरा, इसकी वैल्यू वन होती है फ्रॉम अगर t, t less than zero के लिए, ठीक है, less than equal to zero के लिए, और क्या होती है, जीरो होती है value for t greater than zero के लिए। तो इसका एक्स ऑफ एस क्या, क्या आ जाएगा फिर, तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक आ जाएगी, minus infinity, minus infinity to zero, ठीक है, माइनस इन्फिनिटी टू जीरो के बीच में उसकी वैल्यू वन आएगी, यानी इसकी वैल्यू वन, वन आएगी, ई की power minus A T into E की power minus S T D T. तो ये कितना आ गया, मैं माइनस बाहर ले ले रहा हूँ, minus infinity to plus infinity minus, इसका माइनस मैंने कॉमन लेकर लिखा S plus A into T D T, ठीक है, इस करके लिख लिया, इसका रीअरेंज करके। तो इसका देखो, इसका करो इंटीग्रेट, माइनस ई की power minus S plus A minus S plus A कहाँ से कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी टू जीरो। तो इसकी लिमिट मैं लगाऊंगा, तो इसको मैं बाहर ले लूँ, इससे ये प्लस हो जाएगा, one plus S plus A हो जाएगा, ठीक है। तो सॉरी यहाँ पे टी छूट गया, तो अब मैं टी की जगह लगाता हूँ वैल्यू, तो यहाँ पे टी इंटू ये जीरो इंटू समथिंग ई की पावर जीरो ही रह जाएगा, माइनस जब ई की पावर माइनस इन्फिनिटी लगाऊंगा, यहाँ पे बात ध्यान से देखने वाली होगी, यहाँ पर आया ये कितना, माइनस इन्फिनिटी। अब देखो माइनस माइनस हो गए प्लस, माइनस माइनस हो गए प्लस, तो S plus A into infinity, अगर एस, अगर एस प्लस ए यहाँ पे देखो, मैं एक यहाँ पे लेफ्ट में समझाता हूँ थोड़ा, तो S plus A into infinity minus से माइनस तो प्लस तो हो गई तो उसके, ठीक है। अगर इसकी इन्फिनिटी से वैल्यू करूँगा तो हो जाएगा इनफाइनाइट, लेकिन अभी हमारे पास क्या एस की चॉइस है, यानी एस जो है अगर हमारा ये वाला टर्म हमारा अगर नेगेटिव आ जाए तो ये वैल्यू ई की पावर में चल रही है ना, तो ई की पावर ये अगर ये वाला एस प्लस ए को मैं नेगेटिव कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, अगर ये नेगेटिव हो गया तो ये ई की पावर माइनस इन्फिनिटी हो जाएगा, यानी इसकी वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। तो अगर इस LapLace transform को एग्जिट करना है तो हम क्या होना चाहिए, एस प्लस ए वाला जो टर्म है इस वाले को क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, अगर सिग्नल मेरा एक्स ऑफ एस को एग्जिट करना है तो कितना बचेगा ये एस प्लस ए ई की पावर जीरो हो गया वन माइनस तो इसको एग्जिट करने के लिए अगर ये एग्जिट कर ई की पावर कितना हो जाएगा फिर माइनस इन्फिनिटी हो जाएगा कब, ठीक है, ये माइनस माइनस तो प्लस हो गए थे। यहाँ से देखो एस प्लस ए क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए, नेगेटिव यानी लेस देन जीरो। एस की वैल्यू जो region of convergence क्या हो जाएगा माइनस ए, यानी रियल ऑफ एस क्या होना चाहिए हमारा लेस देन माइनस ए। तो ये पता चला, ठीक है। यहाँ से जो हमारा region of convergence है क्या होना चाहिए, माइनस ए से कम होना चाहिए। तो इसी जब भी हमारे क्या करेगा एक्स ऑफ एस एग्जिट करेगा तो ये हो गया ई की पावर माइनस इन्फिनिटी हो गया जीरो, तो इसका कितना आ गया one upon S plus A. तो हमारे पास जो माइनस ई की power minus A T U of minus T का LapLace transform आया है वो कितना आया एस प्लस ए, और आर ओ सी कितना आया इसका रियल ऑफ एस क्या आना चाहिए लेस देन माइनस ए। अगर मैं इसको ड्रॉ करूं इसके आर ओ सी को किस टाइप का दिखेगा, इसका एक पोल है माइनस ए, माइनस ए पर कहाँ ये यहाँ पर कहीं पर लाई करेगा, उसकी आर ओ सी क्या होना चाहिए उससे कम होना चाहिए, उससे कम होना चाहिए। तो उससे कम होने के लिए इधर जाना पड़ेगा मैं, this is the R O C, ठीक है, इस वाले सिग्नल के लिए माइनस ई की power minus A T U minus T के लिए जो आर ओ सी होगा कौन सा होगा इस साइड की तरफ, ठीक है। तभी ये क्या होगा हमारा इसका LapLace transform एग्जिट करेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे हमसे पूछा होता है तो इसके लिए क्या ड्रॉ करते, मैं यहाँ पे देखो शॉर्ट में यहाँ पे ड्रॉ कर दे रहा हूँ। यहाँ पे क्या एस सिग्मा या sigma greater than minus one, minus A, ठीक है, माइनस ए से क्या होना चाहिए ग्रेटर देन होना चाहिए, तो ग्रेटर देन होने के लिए इधर जाना पड़ेगा, इसका आर ओ सी ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से ड्रॉ करते हैं। आर ओ सी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जब तक आर ओ सी का कंसेप्ट समझ नहीं आएगा तब तक वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। ज़्यादा तो क्वेश्चन फिर गलत ही होंगे वहाँ पे, जब इनवर्स निकालेंगे फिर और ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो जितना अभी से फोकस कर सकते हो सबसे ज़्यादा आर ओ सी पे फोकस करना सीखो, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने दो exponential function का आर ओ सी देखा। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चन करेंगे। और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।